जो प्रॉब्लम्स रह गई हैं उन्हें होमवर्ट में करके लाना ठीक है लेकिन सर मेरे लिए मैट्स और लैंग्विज आट्स एक साथ फिनिश करना बहुत मुश्किल है मेरे लिए भी सर आपने इंगलिश और साइंस का होमवर्ट भी नहीं दिया देखो अगर तुम दोनों इतना सा भी होमवर्ट नहीं कर पाते तो मुझे नहीं लगता कुछ हो सकता है अगर यही हाल रहा तो शर्ट लगा लो तुम्हारे ग्रेड्स इंप्रूव नहीं हो पाएंगे क्या कहा तुमने जियान अपनी सीट पर बैठो और तुम भी नो बिता इस तरह क्लास में शोर मचान अच्छी बात नहीं है तुम्हें सुनियों से कुछ सीखना चाहिए वो बिना भूले अपना होमवर्क पुरा करता है इसलिए उसके ग्रेड्स सुधरते जा रहे हैं मैंने सही कहा न सुनियों सर प्लीज आप मेरी इतनी तारिफ मत कीजिये अगर आप ऐसे ही तारिफ करेंगे तो मुझे रात में नीन नहीं आएगी ये सब इन्वार्मेंट का कमाल है दोस्तों अगर एन्वार्मेंट सुटेबल हो तो तुम्हारा अपने आप पढ़ने का मन करेगा समझे वो क्या है वेकार स्कूल या वेकार ट्यूटर्स गलत जवाब तो फिर क्या है सुनियों वो है एन्वार्मेंट वीडियो क्या एन्वार्मेंट वीडियो ये क्या चीज है बताने से समझ में नहीं आएगा अगर तुम्हारे पास टाइम हो तो मेरे घर आ जाना जब देखोगे तो समझ जाओगे बहते हुए जरने की अवाज सुनो क्या तुम्हें हवा में उड़ते पत्तों की अवाज सुनाई दे रही है मैं तो बर्द की चोपिंग भी सुन सकता हूँ ऐसा लगता है जैसे मैं पहाड़ों पर पहुँच गया हूँ मैंने तो तुम्हें पहले ही कहा था ये एन्वार्मेंट वीडियो है इसमें ऐसे बहुत सारे सीन है इसलिए ये इतना पॉपिलर है दोस्तों इसकी मदद से तुम अपने आपको शेहर के शोर से दूर रख पाओगे और अपनी स्टेडिस पर कंसेंट्रीट कर पाओगे दोस्तों क्या यही वो रीजन है सुनियो ये सच में बहुत अच्छा है मुझे भी यहीं पढ़ने दो सुनियो ठीक है और मुझे भी तुम नहीं नोबिता अगर तुम यहां रहोगे तो मैं अपने पढ़ाई नहीं कर पाओँगा अच्छा होगा तुम जंगल में जाकर पढ़ो समझ गए डूरेमोन सुनो आखिर मुझे पता चल गया क्या पता चल गया? तुम हमेशा क्लास में सोते रहते हो इसलिए तुम पढ़ नहीं पाते हो बिल्कुल नहीं तो फिर तुम अच्छे से पढ़ कर क्लास रूम में नहीं जाते ऐसा इसलिए है क्योंकि मेरे पास environment video नहीं है क्या कहा environment video? हाँ ये बहुत छोटी सी चीज है पर सुनियों ने कहा था कि उसके grades environment video की वज़े से ही improve हुए है अजीब बात है अगर उसमें पढ़ने की इच्छा होगी तो उसे ऐसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पढ़ेगी इच्छा ही तो मुश्किल से मिलती है प्लीज मुझे एक environment video दे दो ना ये इतना असान नहीं है नोबिता प्लीज मान जाओ ना आज मुझे बहुत चारा homework करना है अगर मुझे मदद नहीं मिली तो गरबढ हो जाएगी प्लीज डोरेमान तुम सच में homework करोगे हाँ सच में डोरेमान तो ठीक है environment screen and projector इसे ठीक से पकड़ना नोबिता सीनरी इसी पर प्रोजेक्ट होगी हाँ क्या सच में डोरेमान इस प्रोजेक्टर से एक glow बटाज्ट है ये फ्रीली घूमता है जब तुम कोई भी जगह देखना चाहो तो इस पिंग को उस जगह पर लगा देना देखो इस तरह से ये क्या है distance और height अपने आप adjust हो जाते हैं देखो ये Niagara Falls है famous Niagara Falls नोबिता अब मैं इसे बंद कर दूँ तुम्हें पढ़ना भी तो है हाँ ठीक है कहां से शुरू करूँ तो सबसे पहली प्रॉबलम है ये तो बहुत मुश्किल है अरे नहीं अब क्या करूँ डोरे मौन मैं नहीं पर सकता ये सीन तो बहुत नॉइजी है तुम्हें ऐसा लगता है अच्छा तो ठीक है इसके बारे में क्या ख्याल है क्यानिडा के वर्जिन फॉरिस्ट कैसे रहेंगे हाँ ये अच्छा है डोरे मौन तुम्हें शुरू से ही ऐसा कुछ प्रोजेक्ट करना चाहिए था यहां कितनी शांती है शेहर की शौर से दूर अब मैं आराम से यहां अपना होमवग कर सकता हूँ देखो नोबिता अब मैं एक वॉक के लिए जा रहा हूँ ताकि तुम्हें मेरी वज़े से डिस्टर्बिंस ना हो ठीक है अरी वाँ, अब मैं आराम से बैट कर अपना होमवग कर सकता हूँ याद आया, मैं जियान और सुन्यो को अभी इस बारे में बताता हूँ हेलो, मैं सुन्यो बोल रहा हूँ हाँ, क्या कहा तुमने, तुम्हारा इंवायरमेंट वीडियो मेरे वीडियो से बहतर है हाँ, तुमने सही कहा सुन्यो, ये कमाल का है, क्या तुम मेरे घर आकर इसे देखना चाहोगे वो दोनों हैरान हो जाएंगे वो दोनों लेट है, पता नहीं कहा रहे गए हाँ, तुमने अपना हूमवा कर लिया, हाँ, उठो, उठो नो बिता, उठ जा अपना हूमवा करो, चलो उठो, नो बिता, उठ जाओ, ओ डोरे मौन तुम, अभी तुम क्या कर रहे थे, मैं तो सिर्फ सुन्यो और जियान का वेट कर रहा था, डोरे मौन, अब कोई बहाना नहीं चलेगा, चलो अब जल्दी से अपना हूमवा करो, नो बिता, इससे कोई फाइदा नहीं हुआ, ये सीनरी अच्छी नहीं है, तो बताओ, तुम्हारे लिए कौन सी सीनरी अच्छी रहेगी, मैं सही नहीं बता सकता, समझ गया, अगर शजुका यहां होगी, तो अच्छा रहेगा, मैं अभी उसे बुला कर लाता हूँ, रुक जाओ, मैं जाता तुम बैट कर अपना होमवर्क करो, अरे, हाई टोरे मोन, कैसे हो तुम, मैं ठीक हूँ, नोबिता तुम्हारे साथ होमवर्क करना चाहता है, नोबिता ऐसा चाहता है, लीज मेरे साथ चलो, मैंने वहाँ एक एंवार्मेंट स्क्रीन और वंडरफूल सीनरी लगा दी है, इ अरे, वो यहाँ नहीं है, पता नहीं नोबिता कहां चला गया, अब उसे कैसे डोने, अरे पो रहा, अरे वहाँ, यह वहाँ क्या कर रहा है, अगर तुमने अपना होमवर्क नहीं किया, तो मैं इसे हटा दूँगा, अब मैं ऐसा नहीं करूँगा, डोरे मॉन, वो बहुत रेर बाटरफलाई थी, मुझे तो लगता है, इस सीनरी से भी बात नहीं बनेगी, इसे हटाना होगा, शिजूका, तुम कुछ सजेस्ट करो, मुझे लगता है, हाँ, समझ गई, ओशन की सीनरी कैसी रहेगी, डोरे मॉन, हाँ, ठीक है, अम, देखो, मैंने ओशन की सीनरी से करती है, शिजूका, बहुत सुन्दर, हाँ, ये अच्छा है, अब मैं आराम से अपना होमवर्ग कर सकता हूँ, हेई, योबिता, वो दोनों आ गए, अरे, ये तो कमाल का है, हाँ, तुमने सही कहा, अरे, ये तो बहुत आसान है, देखो, इसे ऐसे करते है, हाँ, इसे कैसे करूँ, हाँ, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या देख रहे हो, नोबिता, हाँ, नहीं, नहीं, मैं तो बस ऐसे ही देख रहा था, हाँ, क्या हम एक ब्रेक लेले, पर हमने अभी तो होमवर्ग करना शुरू किया है, तुम्हें अपने पढ़ाई पर कॉनसेंट्रेट करना सारी हाँ, देखो डॉल्फिन्स हाँ, हाँ सारी अगर ऐसे ही करते रहे तो होमर कभी खत्म नहीं होगा हाँ, मैं जानता हूँ देखो, एक शिप ये मुझे डिस्ट्राक्ट नहीं कर रही हाँ, ऐसे ही पढ़ते रहो नोबिता इतने सारे बर्द्स भी मुझे डिस्ट्राक्ट नहीं कर रहे हाँ, अब ठीक है एक बहुत बड़ी वेल भी मुझे डिस्ट्राक्ट नहीं कर सकती तुमने सही कहा नोबिता मुझे राफ्ट पर बैठे उस आदमी को भी नहीं देखना चाहिए एक राफ हाँ, वो खटे रहे अरे नहीं हमें उसे बचाना होगा वो रहा सुनिए क्या आप ठीक है अब हम क्या करें डोरे मॉन हाँ, हमें इसे किसी बोर्ट तक पहुचाना होगा नोबिता मैं बहुत खट गया इस तरह पढ़ने में कोई मज़ा नहीं है तुम्हें सिर्व अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए समझे नोबिता मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता, सुनियो मैं खुशू हमने उसे बचा लिया तुमने सही कहा मुझे लगता है यहां का इंवाइर्मेंट कितना भी अच्छा हो लेकिन उससे कोई फाइदा नहीं, चलो हम घर जा रहे हैं हाँ चलो, चलते हैं मैं भी अपने घर जा रही हूँ वहां मैं अच्छी तरह पढ़ सकती हूँ बात में मिलते हैं आरे नहीं उन्हें जाने दो नोबिता, उन्हें जादा देर तक रोपना ठीक नहीं रहेगा वैसे ये बताओ, तुमने अपना होमवर्क कितना पुरा कर लिया मैंने होमवर्क नहीं किया ओ नहीं ओशन अच्छा नहीं था, कोई ऐसी सीनरी लगाओ जो पढ़ने के लिए जादा सही हो ओके, मैं कोशिश करता हूँ तो बताओ ये सीनरी तुम्हें कैसे लगी नोबिता, ये एक बर्ट से ठका पहाड है ये अच्छी है डोरेमान, यहां हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा अब मैं आराम से होमवर्क पूरा कर सकता हूँ मैं नहीं कर सकता अब क्या बात है नोबिता, क्या इस सीनरी से भी तुम्हारा काम नहीं चलेगा, बताओ अभी भी मेरा बहुत सारा होमवर्क बचा है डोरेमान, अगर मैं अभी शुरू करूँगा तो इसे पूरा करने में सुबा हो जाएगी अरे तुम तो बहुत आसानी से हार मान लेते हो, अगर तुम पूरा होमवर्क नहीं कर सकते हो, उतना तो करो अगर तुम मन लगा कर नहीं पढ़ोगे तो कभी अपना होमवग पूरा नहीं कर पाओगे समझ गया, मैं करता हूँ एक बात आओ नो बिता अगर तुम्हें कुछ भी दिखाई दे तो उस पर बिल्कुल भी ध्यान मत देना मैं समझ गया डोरेमॉन हाँ, अरे स्नू चाहे स्नू गिरे या स्पियस गिरे मुझे अपना होमवग करना है ऐसे ही करते रहो स्नू बहुत ज्यादा गिर रही है पर मुझे इससे कोई फार्क नहीं पढ़ता आज मैं अपना होमवग पूरा कर के ही रहूँगा बहुत अच्छे लगता है कोई हो गया है लेकिन मुझे से कोई फरक नहीं पड़ता हो गया है? अरे ये क्या? नो बिता फिर से नहीं बहुत तेज तूफान है मेरी लिए रुको हे तुम कहा हो मुझे तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है डोरे मॉन वो यहीं कहीं होगा नो बिता हमें उसे ढूना ही होगा हे सुनो तुम कहा हो तुम कहा हो कहा हो तुम कहा हो वो रहा ये तो बेहोश है इसे कहीं और ले जाना होगा तो अब तुम्हें कैसा लग रहा है बताओ मैंने इतने अच्छे सूप नूडल्स पहले कभी नहीं खाये थे मैं माउंटेन क्लाइंबिंग कलब के दूसरे मेंबर से अलग हो गया था मुझे लगा कि मैं नहीं बच पाऊंगा तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया क्या तुम कॉलेज में पढ़ते हो हाँ पढ़ता हूँ तो इसका मतलब है कि तुम आसानी से मेरा होमवक कर सकते हो लेकिन नोबिता रेखो ये सब ठीक नहीं है नोबिता तुम चाहो तो इनसे पूछ सकते हो लेकिन तुम्हें अपना होमवक खुद ही करना चाहिए कोई बात नहीं तुमने मेरी जान बचाई है उसके बदले मुझे भी कुछ काम करने दो अगली बार मैं होमवक अपने आप ही कर लूँगा देखो नोबिता ये मत सोचो कि तुम्हारे साथ हल बार ऐसा ही होगा हाँ तुम चिंता मत करो मैं जानता हूँ